Hello everyone, welcome to JustMathsEJEE. तो स्टूडेंट, आज हम लोग पहुंच चुके हैं अपने जो जेईई मेन सॉल्यूशन सीरीज चल रहे हैं उसमें 3D Geometry के क्वेश्चन नंबर थर्ड पे हम लोग पहुंच चुके हैं। दो सवाल हम लोग कर चुके हैं। जो बच्चे फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए हैं मैं उन्हें बता दूं कि स्टूडेंट्स, हमारा जेईई मेन का के क्वेश्चंस का जो प्रीवियस ईयर जेईई मेन के क्वेश्चंस हैं उसके सॉल्यूशन सीरीज चल रहे हैं। हर वीडियो में सिर्फ एक क्वेश्चन बताया जा रहा है, तो दो क्वेश्चन बताया जा चुका है। आज हम लोग इस क्लास में हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड करने वाले हैं, ठीक है। ये भी क्वेश्चन जैसा कि बच्चे जो स्टूडेंट्स देख चुके हैं सेकंड क्वेश्चन, वो क्वेश्चन किस पे बेस्ड था? direction Cosines पे बेस्ड था। सिमिलरली क्वेश्चन नंबर थर्ड भी direction Cosines के ही कंसेप्ट पे बेस्ड है। ये सवाल भी A I triple E two thousand ten में आया हुआ था। जिस एग्जाम को आज आप जेईई मेन कहते हैं उस एग्जाम को पहले 2012 तक ए आई ट्रिपल ई के नाम से हम जानते थे, जिसका फुल फॉर्म होता था all India engineering entrance examination, ठीक है। तो चलिए, तो क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। अब एग्जाम का नाम क्या है, जो जेईई मेन है वही आपका ए आई ट्रिपल ई था। अब सवाल पे पहुंचते हैं। सवाल में देखो क्या लिखा हुआ है। सिंपल क्वेश्चन है, वही है जैसा क्वेश्चन नंबर सेकंड था वही क्वेश्चन, वैसा ही क्वेश्चन नंबर थर्ड है। जो क्वेश्चन नंबर सेकंड नहीं देखे हैं वो डिस्क्रिप्शन में जाइए, डिस्क्रिप्शन में क्वेश्चन नंबर सेकंड का लिंक डला हुआ है, वहां पे जाके आप क्वेश्चन नंबर सेकंड देख सकते हैं, ठीक है। तो बच्चे एक एक क्वेश्चन को अब हम लोग क्या करने वाले हैं कि जितने भी जेईई मेन में सवाल आए हुए हैं हर चैप्टर के चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट बना हुआ है और चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट में आपको क्या मिलेगा, जेईई मेन के प्रीवियस ईयर के सारे सवाल मिलने वाले हैं, जिसमें कि एक वीडियो में एक क्वेश्चन करेंगे हम लोग, ठीक है। आपको पांच क्वेश्चन करना है, दस क्वेश्चन करना है एट ए टाइम, तो आप वन बाय वन हर वीडियो में जाओ और एक एक क्वेश्चन कर लो, ठीक है। तो चलो मुद्दे की बात करते हैं। क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि if a line A B, if a line A B, ठीक है, एक लाइन ए बी है जो कि इन थ्री डायमेंशनल स्पेस में है, makes 45 degree and 120 degree with positive direction of x axis and y axis respectively. मतलब एक लाइन है जो कि एक्स एक्सिस से और वाई एक्सिस से एंगल बना रहा है, एक्स एक्सिस से 45 डिग्री एंगल बना रहा है, वाई एक्सिस से कितना बना रहा है, 120 डिग्री एंगल बना रहा है, ठीक है। तो अब अपने को क्या निकालना है, एक्स एक्सिस से 45 बना रहा है और वाई एक्सिस से 120 डिग्री एंगल बना रहा है। तो यही line if A B makes an acute angle with Z axis, अगर ये ए बी जेड एक्सिस, एक्सिस के साथ एक्यूट एंगल बना रहा है तो वो एक्यूट एंगल का वैल्यू बताना है, ठीक है। जो बच्चे अच्छे से वेक्टर पढ़े हैं, 3D Geometry पढ़े हैं, उनको तो ये क्वेश्चन एकदम इजी लग रहा होगा और सोच भी रहे होंगे सर पहले इतना इजी सवाल आता था। हाँ स्टूडेंट्स, पहले इतना इजी क्वेश्चन भी आता था, ठीक है, और अभी भी आता है इजी क्वेश्चन। बस अपने को ना छांटने आना चाहिए कि ये वाला सवाल इजी है, ये हम से आराम से हो जाएगा, ये टफ है, ये नहीं हो पाएगा, इस टाइप से आना चाहिए कि एनालाइज करने आना चाहिए कि कौन सा क्वेश्चन हम कर सकते हैं, कौन सा नहीं कर सकते। वो कैसे आएगा, वो आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे सब होने लगेगा, बस प्रैक्टिस करते रहो, ठीक है। कंपटीशन एग्जाम क्वालिफाई करने का, अच्छे कंपटीशन में अच्छा स्कोर करने का, अच्छा रैंक लाने का एक ही मात्र तरीका है, बस प्रैक्टिस करते रहो, ठीक है। बस नोट्स बनाते मत रहो, उसके उस पर सवाल भी करते जाओ, बस नोट्स बनाने से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, ठीक है। तो चलिए पहले मैं एक काम करता हूँ, आप लोग को कुछ समय दे देता हूँ, आप लोग वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन कीजिए, ठीक है, फिर हम करेंगे। आप, आप लोग वीडियो को पॉज करके सवाल कर लीजिए। देखिए अब मैं स्टार्ट करता हूँ क्वेश्चन करना। तो सवाल में पहले काम करते हैं, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस बना लेते हैं, ठीक है। मान लेते हैं ये पॉजिटिव वाई एक्सिस है, ठीक है, और नीचे क्या होगा, निगेटिव वाई एक्सिस। इस साइड मान लेते हैं जेड प्लस एक्स एक्सिस है, तो लेफ्ट में क्या होगा, माइनस एक्स एक्सिस होगा। और यहाँ मान लेते हैं क्या है अपने पास, जेड एक्सिस है। एक मिनट, एक मिनट, क्या है इस साइड मान लेते हैं ये क्या है, जेड एक्सिस है। अब ये लाइन एक कोई लाइन है जो कि एंगल बना रहा है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस से, ठीक है सर। मान लीजिए कोई लाइन है एक्स एक्सिस से बना रहा है फोर्टी, अच्छा इसको मान लेते हैं अल्फा, इसको मान लेते हैं अल्फा जो कि कितना एंगल बना रहा है फोर्टी फाइव डिग्री। और ये मान लो, वैसे तो दिख रहा होगा आपको कि निगेटिव वाई एक्सिस है सर वन ट्वेंटी बना रहा है। अब थ्री डी मैं यहाँ पे बोर्ड पे कैसे बना पाऊँ, समझने की बात है। मान लो वाई एक्सिस से, यहाँ पे वाई एक्सिस से कितना बना रहा होगा बीटा, और जो कि कितना है <clears throat> वन ट्वेंटी डिग्री। वैसे ये देखने में नहीं लग रहा होगा वन ट्वेंटी, मान लो वन ट्वेंटी डिग्री एंगल बना रहा है, ठीक है। और जेड एक्सिस से कितना एंगल बना रहा है, गामा एंगल बना रहा है, मान लिए। अब यही गामा एंगल अपने को क्या करना है, फाइंड आउट करना है। आ रही है बात समझ में? तो देखो कितना सिंपल होगा, एकदम बस ध्यान से देखते जाना, ठीक है। याद करो सिंपल क्लास ट्वेल्थ में हम लोग पढ़े हैं direction कोसाइन का कंसेप्ट। क्या पढ़े हुए हैं direction कोसाइन का कंसेप्ट? अगर हमने क्या पढ़ा, इफ, अ, अगर अल्फा बीटा गामा अगर कोई एंगल बनाता है X axis Y axis Z axis से, तो direction कोसाइन क्या होगा एंगल इस लाइन का, जो direction कोसाइन हो जाएगा, बस जो एंगल्स है ना उसके साथ क्या ले लो आप, देखो नाम में ही रखा हुआ है direction कोसाइन, ठीक है। तो उसके साथ क्या ले लेंगे हम लोग, अल्फा बीटा गामा के साथ क्या करेंगे, cos alpha cos cos angle cos ले लेंगे, ठीक है। तो direction कोसाइन क्या हो जाएगा, कॉस अल्फा हो जाएगा, कॉमा कॉस बीटा हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, कॉस गामा हो जाएगा। तो क्या समझें कि अगर कोई लाइन एक्स वाई जेड के साथ अल्फा बीटा गामा एंगल बना रहा है रिस्पेक्टिवली, तो cos alpha cos beta cos gamma क्या होता था, direction कोसाइन होता था। अब क्या करेंगे, अब यही direction कोसाइन दिया हुआ है अपने को, मतलब अल्फा बीटा दिया हुआ है तो कॉस अल्फा कॉस बीटा तो पता है। अब इसकी एक प्रॉपर्टी होती है direction कोसाइन की। क्या प्रॉपर्टी होती है direction कोसाइन की? एक प्रॉपर्टी होती है cos square alpha आ गया समझ में कौन सा प्रॉपर्टी मैं लिखने वाला हूँ? Cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma equal to क्या होता है? वन होता है। अरे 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 अरे, ये क्या हो गया, ये क्या हो गया? कॉस अल्फा, एक मिनट, है ना, हाँ, तो ये प्रॉपर्टी होता है direction कोसाइन। अगर cos alpha cos beta cos gamma क्या है, direction Cosines है, तो cos square alpha cos square beta cos square gamma one के इक्वल होता है। मतलब direction कोसाइन के स्क्वायर करके ऐड करते हैं तो वैल्यू किसके इक्वल आती है, वन के इक्वल आती है। तो इसी प्रॉपर्टी का यूज करके ये सवाल कर लेंगे, बहुत सिंपल है। सेम प्रॉपर्टी का क्वेश्चन नंबर सेकंड में भी अप्लाई किया, सेम सवाल है, है ना, कुछ नहीं है, अलग नहीं है। वहाँ पे एक्स के साथ भी 45 बना रहा था, वाई के साथ भी 45 बना रहा था। क्वेश्चन नंबर थर्ड सेकंड में थर्ड में क्या है, एक्स के साथ 45 बना रहा है, वाई के साथ 120 डिग्री एंगल बना रहा है। देखो बस ये अप्लाई कर देंगे यहाँ से, तो कॉस स्क्वायर अल्फा की वैल्यू कितनी है, अल्फा की वैल्यू 45 है, तो cos square 45 degree plus beta की वैल्यू कर लो, कॉस स्क्वायर बीटा की वैल्यू कितनी है 120 degree plus cos square gamma, gamma की वैल्यू तो नहीं पता है, है ना, इक्वल टू वन हो जाएगा। कॉस 45 कितना होता है, वन बाय रूट टू, तो वन बाय रूट टू का whole square plus cos, cos one one twenty कितना होता है, कितना होता है, देखो कॉस 60 जितना होता है ना उतना ही कॉस 120 होता है। तो कॉस 60 कितना होता है, वन बाय टू, तो, तो कॉस 60 वन बाय टू होता है, तो कॉस 120 भी वन बाय टू ही होगा। बस ये सोचो कि ये कौन सा क्वाड्रेंट में है, 120 डिग्री कौन से क्वाड्रेंट में है, सेकेंड क्वाड्रेंट में, और सेकेंड में कॉस थीटा क्या होता है, निगेटिव होता है। तो क्या करेंगे, बस माइनस ले लेंगे। जो वन, एक मैं हिंट कर देता हूँ, देखो जो 60 डिग्री की वैल्यू होती है ना वही 120 की होती है, जो, अ, 45 डिग्री की होगी ना वही 135 की होगी। जैसे मैं आपसे पूछूँ साइन 135 क्या होगा, तो साइन 45 वन बाई रूट टू होता है, तो साइन 135 भी वन बाई रूट टू होगा, और ये सेकेंड क्वाड्रेंट में ये एंगल है तो साइन तो सेकेंड में पॉजिटिव होता है तो plus one by root two ही होगा। जैसे cos cos one thirty five पूछूँ, मैं क्या पूछूँ आपसे, कॉस 135 डिग्री पूछूँ, तो आप एक काम करो, आप सोचो कॉस 45 डिग्री क्या होता है, तो कॉस 45 क्या होता है, कॉस 45 डिग्री क्या होता है, वन बाई रूट टू, तो ये भी वन बाई रूट टू ही होगा, बस ये सेकेंड क्वाड्रेंट में ये एंगल है और सेकेंड में कॉस क्या होता है, निगेटिव होता है, बस यहाँ पे क्या करेंगे माइनस लगा देंगे। आ रहा है समझ में, बस यही है, ठीक है। तो देखो तो cos square alpha, alpha 45 था, रख दिया 45 डिग्री का value one by root two, cos square 120 मतलब, अ, one minus one by two का whole square plus cos square gamma equal to one. ये वैल्यू कितना होता है, ये वन बाई टू हो गया, प्लस ये कितना हो जाएगा माइनस वन का स्क्वायर वन और टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा four, plus cos square gamma equal to one. इसको सॉल्व करिए, इसको सॉल्व करेंगे तो एलसीएम कितना होगा, फोर, यहाँ हो जाएगा टू प्लस वन, ठीक है, plus cos square gamma equal to one, तो two plus one three, three by four हो जाएगा। ये हो गया three by four plus cos square gamma equal to one. तो यहाँ से कॉस स्क्वायर गामा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, कॉस स्क्वायर गामा की वैल्यू हो जाएगी one minus three by four, that is one by four. Cos square gamma का वैल्यू कितना आ गया, कॉस स्क्वायर गामा का वैल्यू आ गया वन बाय फोर। तो कॉस गामा कितना हो जाएगा, plus minus one by two, है ना। तो कॉस गामा कितना हो जाएगा, plus minus one by two. अब सुनो, तो अगर मैं यहाँ से पॉजिटिव साइन देखूं तो कॉस गामा या तो प्लस वन बाय टू होगा और कॉस गामा या तो क्या होगा, माइनस वन बाय टू होगा। तो अगर cos gamma plus one by two होगा तो गामा की वैल्यू कितनी होगी, कितनी होगी, सिक्सटी डिग्री, है ना। और अगर cos gamma minus one by two होगा तो गामा की वैल्यू यहाँ से कितनी होगी, वन ट्वेंटी डिग्री। तो अपने को आंसर कौन सा देना है, एक्यूट एंगल। सवाल में कह रहा है ना कि, अ, एक्यूट एंगल, देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, एक्यूट एंगल कह रहा है, तो एक्यूट एंगल वाला आंसर देना है। तो बताओ एक्यूट एंगल कौन सा है इसमें, वैसे तो सब एक्यूट एंगल ऑप्शन है, सिक्सटी डिग्री ऑप्शन कौन सा है, देखो वहाँ पे ध्यान से कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी, है ना। तो option number C is the correct answer. सोचो इतना सिंपल जेईई मेन में आया हुआ था, सोच भी सकते हो इतना सिंपल था। तो हर टाइप के क्वेश्चन करने वाले हैं, सिंपल टफ सब करने वाले हैं, बस आग लगा के रख देना है, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर फोर्थ के साथ। तब तक के लिए बाय और अपना प्रैक्टिस कंटिन्यू रखिए। Have a nice day.